यह वीडियो उन छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है जिनकी परीक्षा history यानी इतिहास की है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। जो भी हमारे बी ए सेकेंड ईयर यानी बी ए 3rd semester के छात्र जिनका सब्जेक्ट history यानी इतिहास है और पेपर का नाम political history of north India है, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। जिनकी परीक्षा कल या परसों या जब भी है, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे जो कि आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि question history के बहुत सारे हैं, लेकिन आपकी परीक्षा में कौन-कौन से आने के चांस हैं वो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखें और क्वेश्चन जो जो हम बताएं उसको ज़रूर तैयार करें, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी परीक्षा में, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। मेन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा उसी क्वेश्चन के बारे में हम आपको बताएंगे, बारे बाकी के जो क्वेश्चन हैं उनको हम इग्नोर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले पाल शासक के बारे में आपको पढ़ लेना है। पाल शासक से जुड़ा एक क्वेश्चन कभी कदार आ जाता है तो इसको आपको ध्यान देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, परमार भोज की सांस्कृतिक उपलब्धियों का वर्णन कीजिए, या फिर क्वेश्चन हो सकता है परमार वंश का अंत कैसे हुआ, या फिर क्वेश्चन हो सकता है परमार वंश के इतिहास में भोज परमार के योगदान का मूल्यांकन कीजिए। तो परमार वंश से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, इस बात को आप ध्यान में रखिए और एक क्वेश्चन आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, परमार वंश से जुड़ा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझता है कि साहित्यिक इतिहास के साहित्यिक स्रोतों की विवेचना कीजिए। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साहित्यिक, अ, स्रोतों के बारे में आपको पढ़ना है, जो भारत का इतिहास है उसके जो साहित्यिक स्रोत हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान में रखेंगे, ये टॉप लेवल का, ठीक है। और उत्तर भारत के पुरातात्विक स्रोत ये भी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का, मोस्ट तो नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट कैटेगरी का है। ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझते हैं कि राजपूत क्षत्रियों के वंशज थे, स्पष्ट कीजिए। जो राजपूत थे वो क्षत्रियों के वंशज थे, इसके बारे में आपको लिखना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि मोहम्मद गजनवी के भारत पर आक्रमण के प्रभावों का वर्णन कीजिए। मोहम्मद गजनवी से जुड़े करीब करीब दो क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मोहम्मद गजनवी के भारत पर आक्रमण के क्या-क्या प्रभाव का तो हुए हैं, ठीक है, उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि मोहम्मद, अ, गजनवी के आक्रमण के समय भारत की राजनीतिक दशा या राजनीतिक जो कंडीशन थी वो कैसी थी, उसके बारे में आपको लिखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनमें से या फिर इनमें इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएगा जरूर, पक्का है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाल कौन थे, पाल वंश का महानतम, अ, शासक आप किसको मानते हैं। तो पाल वंश से जुड़ा भी एक क्वेश्चन आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि, ए, पाल वंश के देवपाल क्यों महान माना जाता है, ठीक है, पाल वंश में देवपाल क्यों महान माना जाता है, इसको इग्नोर करिए, पाल वंश से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। चंदेल वंश से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, चंदेल वंश में विद्याधर के महत्व का उल्लेख कीजिए, चंदेल वंश से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जय सिंह सिद्धराज अपने वंश का महानतम शासक था, स्पष्ट कीजिए। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट कैटेगरी का, ये भी परीक्षा में आने का चांस है। भारतीय इतिहास में चंदेल शासकों की लेन देन, ये भी नॉर्मल क्वेश्चन है, हमेशा नहीं आता लेकिन कभी आ जाता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वीराज तृतीय चाहमान वंश का सबसे प्रतापी शासक था, कथन की विवेचना कीजिए। तो जो पृथ्वीराज तृतीय थे ये चाहमान वंश के सबसे प्रतापी राजा थे, इसके बारे में आपको लिखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी। तराइन के द्वितीय युद्ध तथा उसके परिणाम, यानी कि जो तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ है वो किसके बीच हुआ है, किसके किसके बीच हुआ और कब हुआ है और उसके क्या-क्या विशेषताएं या फिर क्या-क्या परिणाम हुए हैं, उसके बारे में आपको लिखना है, भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गढ़वाल से जुड़ा एक क्वेश्चन आया था, आएगा, ठीक है। जयचंद से जुड़ा भी एक क्वेश्चन आएगा, जयचंद अक्सर ये प्रश्न आ जाता है अति लघु उत्तरीय में, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एक क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिएगा सेन वंश के बारे में, ये भी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है, ठीक है। और टॉप लेवल का प्रश्न आप लोगों को समझ आ गया, मोहम्मद गौरी से जुड़ा, ये आप सभी को पढ़ पढ़ लेना है, आएगा ही आएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए, तराइन के प्रथम युद्ध यानी जो ग्यारह सौ इक्यानबे ईस्वी पर हुआ था, इक्यानबे ईस्वी में, उस पर एक आपको टिप्पणी लिखना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तराइन के प्रथम और द्वितीय युद्ध दोनों के बारे में पढ़ लीजिएगा, पक्का प्रश्न आएगा। प्रतिहार शासक महिपाल प्रथम के विषय में आप क्या जानते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है, ओके। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पालों की उत्पत्ति के विषय में आप क्या जानते हैं, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है। पाल वंश से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, मैं आपको बता ही चुका हूँ। अभिलेख से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, अभिलेख तिथि निर्माण में किस प्रकार सहायक है, अभिलेख के बारे में पढ़ लीजिएगा, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। सोलंकी, ठीक है, गुजरात के चालुक्य सोलंकी वंश का संक्षिप्त इतिहास लेके ये भी प्रश्न आ सकता है, इसको भी आप पढ़ ले सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कल्हड़ की राजतरंगिणी के बारे में पढ़ लेना, ये प्रश्न आएगा ही आएगा। कल्हड़ की राजतरंग, ठीक है, राजतरंगिणी से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, पक्का हंड्रेड परसेंट श्योर है। कन्नौज नरेश यशोवर्मन के विषय पर टिप्पणी लिखिए या फिर इनके विषय में आप क्या जानते हैं उसके बारे में लिखेंगे, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और राजपूतों की उत्पत्ति से भी जुड़ा एक प्रश्न आएगा, ये भी श्योर है, ठीक है। राजपूत जो राजपूत थे, ठीक है, उनकी उत्पत्ति कैसे हुई, उनके विभिन्न मत क्या-क्या थे, उनके बारे में आपको लिखना है, भी मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ओके। अगला है कि प्रतिहार वंश से भी जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, आप सभी को मैं बता ही चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिहिर भोज की उपलब्धियों के बारे में लिखिए, तो मिहिर भोज से भी जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, ये भी हंड्रेड परसेंट श्योर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोज परमार अप, परमार अपने वंश का प्रतापी शासक था, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आपको ध्यान देना है, ठीक है।
और नेक्स्ट इसी में एक और था जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि त्रिकोणात्मक संघर्ष में पालों की भूमिका के बारे में, ये भी टॉप लेवल का और हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इनको आपको तैयार करना है, ओके। और ये जो सारे क्वेश्चन मैंने आपको बताए, ये सारे अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, दीर्घोत्तरीय किसी में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इसमें करीब करीब जैसे कि मैं फिर से आपको टिक करा दे रहा हूँ, पहला एक ये ग्यारह नंबर और नौ नंबर, उसके बाद आठ नंबर, छः नंबर, पाँच नंबर, ठीक है, और उसके बाद एक नंबर और चार नंबर। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ओके। और मैं आपको टिक करा दे रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट इसमें आ जाएंगे, इसमें आप लोगों को गुजरात के चालुक्य के बारे में, अभिलेख के बारे में, प्राचीन भारतीय अभिलेखों के बारे में, ठीक है, पाल वंश के बारे में, सेन वंश के बारे में, प्रतिहार तराइन के जो युद्ध हुए हैं उनके बारे में पढ़ लेना, ठीक है। और आगे हम बढ़ते हैं और भी हम आपको यहाँ पर गाइड कर दे रहे हैं। और मोहम्मद गौरी से जुड़ा, जयचंद से जुड़ा, तराइन के ये द्वितीय युद्ध के परिणाम क्या क्या थे, पृथ्वीराज से जुड़ा, चाहमान से जुड़ा, जय सिंह से जुड़ा, चंदेल वंश से जुड़ा एक प्रश्न आएगा, ठीक है, ओके। और पाल वंश से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा, आएगा ही आएगा, मैंने आपको बता ही रखा पहले से, ठीक है। तो ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको अगर आप तैयार कर लेंगे तो आपको परीक्षा में काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। और क्वेश्चन तो बहुत सारे थे, लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे वो मैंने आपको बताए। अगर आप ये अच्छे से पढ़ लेंगे सभी का उत्तर तो आपको काफ़ी परीक्षा में हेल्प मिल जाएगी। और हाँ, और मैं आपको एक और जानकारी देना चाहूँगा, आपको ट्रिक बताना चाहूँगा। सबसे पहले आपको जो ये एस टी यू ये चैनल दिख रहा है, इस लोगो पे क्लिक कर देना, ठीक है। उसके बाद आप चैनल पे जाएंगे तो वहाँ पर होम, वीडियो, शॉर्ट, लाइव ये दिखेगा, यानी कि ये सब आपको मेनू दिखेंगे। वहाँ पर एक लिखा होगा प्लेलिस्ट, तो प्लेलिस्ट में आप जाइए, वहाँ पर लिखा होगा B A third semester, B A third semester लिखा होगा। और उसके बाद उस पर क्लिक करेंगे प्लेलिस्ट में जाके तो B A third semester sociology लिखा होगा, उस पर क्लिक क्लिक करिएगा। उसके बाद आपको एक वहाँ पर लिखा रहेगा Mahasangram B A third semester sociology, तो उस वीडियो को आप देख लीजिए, सभी प्रश्न उसमें मैं बताया हूँ, उसी में से आपकी परीक्षा में सभी प्रश्न आएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो अगर वो आप वीडियो देख लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। तो बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।